विमर्श पोर्टल में कक्षा 11वीं का परीक्षा परिणाम तैयार करने के लिए एक्सेल सीट अपलोड कर दी गई है, जिसकी सहायता से आप बहुत ही आसानी से अपनी साल के कक्षा 11वीं का परीक्षा परिणाम तैयार कर सकते हैं। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि इस एक्सेल सीट में हम अपना परीक्षा परिणाम कैसे तैयार करें और परीक्षा परिणाम तैयार करने में कहाँ हमें परेशानी हो सकती है। हालाँकि एक्सेल सीट बहुत ही शानदार बनाई गई है, साथ ही एक्सेल सीट में प्रत्येक एक्सेल सीट में निर्देश दिए गए हैं। यदि इन निर्देशों का आप अच्छे से अध्ययन कर लेते हैं तब आपको अपना परीक्षा परिणाम तैयार करने में कोई भी परेशानी नहीं आएगी। इसके अतिरिक्त विमर्श पोर्टल में भी इस एक्सेल सीट में कार्य करने के लिए निर्देश की पीडीएफ फ़ाइल अपलोड की गई है, आप इसका भी अध्ययन कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि इस एक्सेल सीट में हम अपनी शाला का परीक्षा परिणाम कैसे तैयार कर सकते हैं और इसमें कहाँ हमें समस्या आ सकती है और इसे हम कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम देखेंगे कि इस एक्सेल सीट में हम दो प्रकार से रिजल्ट तैयार कर सकते हैं। पहला तरीका कि आप फैकल्टी वाइज जो संकाय है, संकायवार इसमें छात्रों की जानकारी फिल करके अपनी शाला का रिजल्ट बनाएँ। जैसे कि इसमें आर्ट्स फैकल्टी के छात्रों का हमें रिजल्ट बनाना है तो स्टूडेंट डाटा वाली सीट में केवल आर्ट्स फैकल्टी के छात्रों के हम नाम इसमें टाइप कर दें। लेकिन आज हम देखेंगे कि सभी छात्रों का रिजल्ट हम कैसे तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको स्टार्ट करना है स्कूल डाटा वाली सीट से। स्कूल डाटा वाली सीट में अपनी शाला से संबंधित जो डिटेल है वो आपको फिल कर देना है और इसके उपरांत आपको जो सेकंड स्टेप में कार्य करना है वो है सीट स्टूडेंट डाटा। इस सीट में आपकी शाला में सभी फैकल्टी के छात्रों का आपको इसमें scholar number, roll number, enrolment number और छात्र का नाम, पिता का नाम, माता का नाम, इस प्रकार की जो जानकारियाँ हैं वो सभी फिल कर देना है। यहाँ पर ध्यान देना है कि सभी फैकल्टी के छात्रों की एक साथ इसमें आपको डिटेल फिल कर देना है। इसके अतिरिक्त इसमें एक जो महत्वपूर्ण कॉलम है वो है स्टेटस का। यदि आपकी शाला में समान विषयों के छात्र हैं तब आपको इस कॉलम में पी फिल करना है और यदि व्यावसायिक विषयों के छात्र हैं तब उन छात्रों के कॉलम में आपको भी फिल करना है। तो इस प्रकार सभी फैकल्टी के छात्रों की डिटेल आपके द्वारा इसमें तैयार कर ली जाए सबसे पहले। अब इसके उपरांत थर्ड स्टेज में आपको जो काम करना है वो है फैकल्टी। यहाँ पर जाकर आपको अब जिस फैकल्टी के छात्रों का आपको रिजल्ट तैयार करना है वो फैकल्टी यहाँ पर टाइप कर देना है और यहाँ पर ध्यान देना है आप जो स्पेलिंग है इसमें किसी भी प्रकार की त्रुटि ना करें। यदि इसमें त्रुटि होती है तो जो सब्जेक्ट वाली सीट है इसमें सब्जेक्ट शो नहीं होंगे। अब छात्र का संकाय यहाँ पर टाइप कर देने के उपरांत हमें जो नेक्स्ट सीट है इसमें कार्य करना है वो है सब्जेक्ट। तो इस सीट पे हमें आ जाना है और स्टूडेंट डाटा में जो हमने डिटेल फिल किए हैं वो सारी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। जैसे छात्र का नाम आ जाएगा, इसके उपरांत छात्र का रोल नंबर आ जाएगा। अब यहाँ से हमें पर्टिकुलर छात्र के सब्जेक्ट सेलेक्ट करना होगा। पहले दो सब्जेक्ट जैसे हिंदी हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, सेकंड जो सब्जेक्ट है यहाँ पर आपको टाइप करना होगा। इसके उपरांत यहाँ पर जैसे आर्ट्स फैकल्टी के छात्रों का हम रिजल्ट बना रहे हैं, यहाँ पर हमने आर्ट्स फैकल्टी टाइप कर लिया है, तो यहाँ पर आर्ट्स के ही सब्जेक्ट शो होंगे। तो यहाँ से तीसरा, चौथा और पांचवा सब्जेक्ट हमको ड्रॉप डाउन लिस्ट से सेलेक्ट कर लेना है। तो हम छात्र के जो सब्जेक्ट हैं उन्हें सेलेक्ट कर लेते हैं। अब छात्र के विषय यहाँ पर सेलेक्ट कर लेने के उपरांत यदि जो नेक्स्ट छात्र है उनके भी सेम विषय हैं, तब आप इसे कॉपी करके पेस्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ से हम कंट्रोल सी से कॉपी कर लेते हैं और जो नेक्स्ट स्टूडेंट है, जैसे दो नंबर और तीन नंबर जो रोल नंबर है इनके सेम सब्जेक्ट है, तब यहाँ पर कंट्रोल we की सहायता से हम इन सब्जेक्ट को पेस्ट कर देंगे। अब इस प्रकार आर्ट्स फैकल्टी के छात्रों का यहाँ पर रिजल्ट तैयार हो गया। यहाँ पर ध्यान देना है कि सभी फैकल्टी के छात्रों के नाम यहाँ आएंगे। अब हमें इसके उपरांत जो नेक्स्ट छात्र है, यदि वो साइंस फैकल्टी का है और उसका रिजल्ट हमें तैयार करना है, तब हमें फिर से इस फैकल्टी वाली सीट पर जाना होगा और यहाँ से जिस भी फैकल्टी का छात्र हो उस फैकल्टी को यहाँ पर टाइप कर देना है। सपोज साइंस फैकल्टी का छात्र है, तब हम यहाँ पर साइंस टाइप कर देते हैं। यहाँ पर आपको स्पेलिंग में त्रुटि नहीं करना है। अब साइंस टाइप करने के उपरांत फिर से हमें सब्जेक्ट वाली सीट पर आ जाना है और इसके उपरांत यहाँ पर हमें छात्रों के सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना है। जैसे हिंदी और इंग्लिश प्रथम दो विषय सेम है सभी छात्रों के, तो हम इसे कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं। और इसके उपरांत नेक्स्ट सीट में हम देखेंगे तो यहाँ से हमें तीसरे, चौथे और पांचवें सब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ से सपोज मैथ साइंस का छात्र है तो हम इसके सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स। अब यदि आगे के जो तीन चार छात्र हैं उनके भी सेम सब्जेक्ट हैं, तब इन सब्जेक्ट को हम यहाँ से कॉपी कर सकते हैं और इन्हें यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। इस प्रकार साइंस फैकल्टी के छात्रों का यहाँ पर हमने सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लिया। अब इसके बाद में यदि यहाँ पर बायोलॉजी ग्रुप के छात्र हैं तब उनके सब्जेक्ट भी हम यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इस प्रकार आपको इस सब्जेक्ट वाली सीट में छात्रों के सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना है और सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के लिए आपको फैकल्टी वाली सीट से छात्रों की फैकल्टी चेंज करते रहना होगा। इसमें सभी फैकल्टी के छात्रों के नाम आएंगे। अब जो कार्य करना है हमें नेक्स्ट सीट, वो है एग्जाम डाटा। इस सीट को हमें ओपन करना है। जैसे हम ओपन करेंगे तो आप देखेंगे छात्रों के नाम यहाँ पर आ चुके हैं और छात्रों के जो विषय हैं वो भी यहाँ पर प्रदर्शित होने लगे हैं। अब हमें छात्रों ने इन विषयों में जो अंक प्राप्त किए हैं वो अंक फिल करना होगा और यहाँ पर ध्यान देना है कि अंक 100 अंकों में से फिल करना है। तो इसमें आपको छात्रों के अर्धवार्षिक परीक्षा के प्राप्त अंक फिल करना है। इसी प्रकार सीट में हम आगे देखेंगे तो रिवीजन टेस्ट में छात्रों ने जो अंक प्राप्त किए हैं उनकी जानकारी यहाँ पर दर्ज करना है। अब रिवीजन टेस्ट और अर्धवार्षिक परीक्षा दोनों में से जिसमें छात्र ने अधिकतम अंक प्राप्त किए होंगे वो आपको आगे जो सीट है इसमें ऑटोमेटिक अंक आ जाएंगे। आप देख सकते हैं विद्यार्थी द्वारा अधिकतम श्रेष्ठतम प्राप्तांक। तो यहाँ पर रिवीजन टेस्ट और अर्धवार्षिक परीक्षा दोनों में से जिसमें छात्र के अधिक अंक होंगे वो अंक यहाँ पर ऐड हो जाएँगे। तो डेमो के लिए हम छात्रों के अंक यहाँ पर फिल कर देते हैं। आप देख सकते हैं कि एक डेमो के लिए हमने छात्रों के अंक इसमें फिल कर चुके हैं, जिसमें छह माही परीक्षा और रिवीजन टेस्ट दोनों के अंक इसमें हमने फिल कर दिए। और इन दोनों सीटों के अंकों के आधार पर जो लास्ट में कॉलम्स दिए गए हैं विद्यार्थी द्वारा अर्जित श्रेष्ठतम प्राप्तांक, तो इसमें ऑटोमेटिक जो अधिकतम अंक हैं वो ऐड कर लिए गए हैं। अब इसके उपरांत हमें छात्रों का रिजल्ट देखना है। तो नेक्स्ट सीट जो है इसमें रिजल्ट सीट, इसे हम ओपन करेंगे और इसमें हम देखेंगे कि छात्रों का रिजल्ट शो होने लगा है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि सभी फैकल्टी के छात्रों का रिजल्ट इसमें तैयार हुआ है। आर्ट्स फैकल्टी भी इसमें है, साइंस फैकल्टी भी इसमें है और ऊपर आप देखेंगे कि केवल साइंस फैकल्टी लिखा हुआ है। वो इसलिए है क्योंकि हमने जो फर्स्ट सीट है फैकल्टी वाली उसमें साइंस सेलेक्ट करके रखा हुआ है। तो यहाँ से आपको इसमें जितने फैकल्टी के छात्र होंगे उन सभी फैकल्टी को यहाँ पर मैनुअली टाइप कर देना है। जैसे इस सीट में आर्ट्स फैकल्टी के छात्र हैं, इसके अतिरिक्त साइंस फैकल्टी के छात्र भी इसमें हैं। तो जितने भी फैकल्टी के छात्र इस सीट में हो आपको वो फैकल्टी यहाँ पर मैनुअली टाइप कर देना है। अब यहाँ पर शिक्षकों का एक प्रश्न आ सकता है कि सर इसे हम फैकल्टी वाइज कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो इसमें दो प्रकार से आप कर सकते हैं, या तो पहले ही आप फैकल्टी वाइज ही रिजल्ट बनाएँ, जिसमें आर्ट्स फैकल्टी में जितने छात्र हैं उनकी डिटेल स्टूडेंट डाटा वाले सीट पर आप फिल करें और केवल उतना ही रिजल्ट बनाएँ। और यदि एक साथ छात्रों का आपने रिजल्ट तैयार कर लिया है तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यहाँ से अलग अलग फैकल्टी को कॉपी कर सकते हैं। जैसे यहाँ से हम आर्ट्स फैकल्टी को कॉपी कर लेते हैं, आप देखेंगे कि यहाँ तक आर्ट्स फैकल्टी के छात्र हैं, तो इसे हम कॉपी करते हैं कंट्रोल सी से और किसी अन्य एक्सेल सीट में अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में किसी दूसरी एक्सेल सीट में इसे हम पेस्ट कर देते हैं। तो इस प्रकार आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है आर्ट्स फैकल्टी के छात्रों की जो डिटेल है हमने कॉपी करके यहाँ पर रख लिए। अब इसी प्रकार साइंस फैकल्टी के छात्रों का रिजल्ट भी आपको इस सीट से कॉपी कर लेना है और जो अपनी एक्सेल सीट है उस सीट में आपको पेस्ट कर देना है। तो इस प्रकार आप फैकल्टी वाइज संख्यात्मक जानकारी भी देख सकते हैं और फैकल्टी वाइज रिजल्ट भी इसमें आप अपना तैयार कर सकते हैं। अब बात करते हैं मार्कशीट। तो मार्कशीट के लिए नेक्स्ट सीट को ओपन करें और एक साथ 50 मार्कशीट प्रिंट करने के लिए इस बॉक्स में हमें एक टाइप करना है। जैसे ही एक टाइप करेंगे तो हम एक साथ 50 मार्कशीट को प्रिंट कर सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान देना है कि यदि आपकी शाला में सपोज 35 बच्चे आर्ट्स फैकल्टी के हैं, तब आपको यहाँ से फैकल्टी चेंज करना होगा। अभी आप देखेंगे कि साइंस फैकल्टी यहाँ पर आ रही है, जबकि छात्र यदि आर्ट्स फैकल्टी का है तब आपको स्टार्टिंग वाली जो सीट है फैकल्टी, यहाँ से फैकल्टी चेंज कर लेना है। यहाँ पर आर्ट्स आपको टाइप करना होगा। जैसे हम यहाँ पर टाइप करते हैं आर्ट और फिर से मार्कशीट वाली सीट ओपन करते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर फैकल्टी चेंज हो चुकी है। अब यदि आपकी शाला में 35 छात्र अपने आर्ट्स फैकल्टी के है, तब आप कंट्रोल पी या फिर इस ऑप्शन से प्रिंट दे देना है और यहाँ से पेज सेलेक्ट कर लेना है आपको। जैसे 35 छात्र है तो एक से लेकर 35 तक आपको यहाँ पर कमांड दे देना है और इसका प्रिंट यहाँ से दे देना है। तो आर्ट्स फैकल्टी के 35 छात्रों की मार्कशीट यहाँ से प्रिंट हो जाएगी। अब बात करते हैं डिक्लेरेशन शीट की, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण शीट है और इस शीट को हम अपनी शाला के सूचना पटल पर भी चस्पा करते हैं और जिससे छात्रों को अपना रिजल्ट पता होता है। साथ ही इस शीट को हम विमर्श पोर्टल पर भी अपलोड करते हैं। अब इसके लिए कुछ शिक्षकों का प्रश्न आया था कि इस शीट को हम पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट करें और इसे विमर्श पोर्टल में कैसे अपलोड करें। तो बहुत ही साधारण सा तरीका है कि जैसे हम प्रिंट करते हैं तो प्रिंट का हमें ऑप्शन देना है और प्रिंट करने के पश्चात यहाँ पर प्रिंटर शो होंगे तो यहाँ पर प्रिंटर में हमें माइक्रोसॉफ्ट प्रिंट टू पीडीएफ या प्रिंट टू पीडीएफ का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है और इसके उपरांत हमें देख लेना है कि कितने पेज में हमारा रिजल्ट है। सपोज एक पेज पर रिजल्ट है तो यहाँ पर कमांड दे देना है वन बाई वन और इसके उपरांत हमें ओके कर देना है। जैसे ही हम ओके करेंगे तो इस सीट को सेव करने के लिए ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सीट का हमें नाम दे देना है। सपोज जय नाम से हम यहाँ पर सीट को सेव करते हैं और यहाँ से आपको फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है कि किस फोल्डर पर आपको इस सीट को सेव करना है और इसके उपरांत आपको सेव पर क्लिक कर देना है। तो सेव पर क्लिक करने के उपरांत डेस्कटॉप पर आपकी सीट सेव हो जाएगी। अब आप देख सकते हैं डेस्कटॉप पर भी सीट आ चुकी है, जय नाम से आप देख सकते हैं पीडीएफ सीट बन चुकी है और इस सीट को आप विमर्श पोर्टल पर अपलोड कर सकते हैं, साथ ही अपनी शाला के सूचना पटल पर भी चस्पा कर सकते हैं। तो इस प्रकार हम कक्षा 11वीं का परीक्षा परिणाम बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं। या तो एक साथ सभी छात्रों का भी हम रिजल्ट बना सकते हैं या फिर फैकल्टी वाइज भी रिजल्ट हम इसमें तैयार कर सकते हैं। ये थी कक्षा 11वीं के परीक्षा परिणाम को तैयार करने की एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो पसंद आए तब इसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.